हे हेलो एवरीवन, अभिनव नाम है मेरा, स्वागत करता हूँ एक बार फिर से आप लोगों का आपके अपने YouTube channel Maths By Abhinav Rajput में। सो, थंबनेल में आपने देख लिया होगा, ये वीडियो बेसिकली उन लोगों के लिए है जो बार बार डब्ल्यू के बारे में पूछते रहते हैं कि असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर की पोस्टिंग कहाँ होती है, उनका जॉब प्रोफाइल क्या होता है, ब्ला ब्ला ब्ला, और क्या 2025 में इसकी Vacancy आएगी या 26 में आएगी या 27 में नहीं आएगी, 27 में आएगी। तो इन सभी क्वेश्चंस का जवाब मैं आपको एक साथ दे देता हूँ और आप ये मान के चलो कि इसके बाद मैं डबल ए से रिलेटेड किसी भी क्वेश्चन का आंसर नहीं करूँगा। आप में से बहुत लोग मुझे इंस्टाग्राम पे टेक्स्ट करते हैं, देखो और किसी चीज़ के बारे में पूछना हो आप पूछ सकते हो, डबल ए के बारे में आज के बाद मैं कोई आंसर नहीं करूँगा, मैं ऑलरेडी इनफ कर चुका हूँ। सबसे पहले देखो, डबल ए की Vacancy आने वाले 2-3 साल में मुझे तो नहीं लगती आएगी, ठीक है। बहुत बच्चे पूछते हैं क्यों नहीं आएगी, क्योंकि Vacancy नहीं है। सिंपल सी बात है, डिपार्टमेंट में ऑलरेडी, हमारे डिपार्टमेंट में बहुत सारे बंदे हैं, डबल ए ऑलरेडी इनफ है, तो अगर डबल ए इनफ है तो ऑब्वियस सी बात है Vacancy नहीं आएगी। अब इसकी क्या श्योरिटी है कि नहीं ही आएगी, तो इसकी कोई श्योरिटी नहीं है, ठीक है, आ भी सकती है, नहीं भी आ सकती है। बट अभी का जो सर्कमस्टांसेस चल रहा है मैं आपको बता दूं, बहुत बच्चे फाइनेंस और इकोनॉमिक्स की प्रिपरेशन करते रहते हैं, वो बोलते हैं सर हम अभी नहीं दे रहे, 25 में नहीं दे रहे, 26 में देंगे, हम 27 में देंगे, हम 28 में देंगे, तुम 30 में भी दे लो, जवाब वही रहने वाला है कि डबल ए की Vacancy आएगी या नहीं आएगी, ये बहुत अनसर्टन है, बहुत अनसर्टन है। बहुत बच्चे क्या है कि बहुत सारे यूट्यूब चैनल में व्यूज़ के लिए वो बोल सकते हैं आपको कि Vacancy आएगी, कब आएगी, नहीं आएगी, बट ट्रस्ट मी अभी हमारे डिपार्टमेंट में बहुत डबल ए है, ठीक है। एडहॉक डबल ए को डबल ए बनाया गया है और हर डिपार्टमेंट में, हर स्टेट में जितना Vacancy है उससे ज़्यादा डबल ए है। तो रेयरेस्ट ऑफ द रेयर कोई स्टेट होगा जहाँ Vacancy होगी, बट Vacancy नहीं है। ओके, तो आप डबल ए की तैयारी बिल्कुल मत करो, बाकी जॉब है उसकी तैयारी करो, ठीक है। तो 2022, 2020 वाज द लास्ट बैच जिन्होंने डबल ए एनरोल किया है, I mean double A join किया है। उसके बाद जो 4800 ग्रेड पे की जॉब एसएससी ऑफर करती थी इकलौती, वो अब नहीं आएगी। बहुत बोलते हैं कि क्या सर ये यूपीएससी के थ्रू आएगी या फिर किसी और जॉब के थ्रू आएगी? नहीं, ये यूपीएससी के थ्रू नहीं आएगी। देखो यूपीएससी में ना का एक सिंपल सा फंडा है कि यूपीएससी अगर किसी ने एग्जाम क्रैक, किसी कोई जॉब ऑफर करती है तो उसका एक सिंपल सा रूल होता है कि उसके बाद ना डिपार्टमेंट कोई एग्जाम नहीं लेगा उसको आ, वो करने के लिए, कंफर्म करने के लिए। फॉर एग्जांपल अगर मान लो यूपीएससी से एक बंदा डीएजी बनता है, हमारे यहाँ डीएजी आते हैं, तो डीएजी को एसएएस नहीं देना होता है। लेकिन डबल ए के लिए ना, डबल ए बनने के लिए एक फिक्स रूल होता है कि you have to clear S A S exam, ठीक है। और यूपीएससी का एक सिंपल क्लॉज है कि हमने जो दे दिया आप उसे रखो, ठीक है, उसके बाद आप उस बच्चे का और टेस्ट मत लो, ठीक है। जबकि डबल ओ के साथ उल्टा है, तो इसकी Vacancy ऐसा नहीं है कि इन फ्यूचर आपको यूपीएससी में दिखेगी, नहीं आएगी। हाँ, स्टेट लेवल पे डबल ओ की Vacancy आती रहती है स्टेट गवर्नमेंट की, बट वो डबल ओ अलग है, ये डबल ओ अलग है। नाम भले ही असिस्टेंट अकाउंट्स ऑफिसर है तो बट वो वो डबल ओ अलग है, ये डबल ओ अलग है। तो फिलहाल के लिए मैं इतना ही बोलूँगा, डबल ओ की Vacancy नहीं आएगी। तो 2022 तक जिन्होंने ले लिया था वो वेल एंड गुड है, उसके बाद इसकी Vacancy नहीं आएगी। अब अगर आप लोग 25 की तैयारी कर रहे हो तो करते रहो, डबल ओ को भूल जाओ, ठीक है। आएगी तो तब कर लेंगे तैयारी, तैयारी तो 2-3 महीने में हो जाती है डबल ओ की, कोई इतना तो खास है नहीं। अगर आप 2025 की तैयारी कर रहे हो तो हम, हमारा जो Prime Time 3.0 है मैथ्स का कोर्स, वो ज्वाइन कर सकते हो। उसमें फ़िलहाल आज रात 2 अक्टूबर है, दो, दो अक्टूबर को रात में बारह बजे तक अगर आप B A P U code लगाते हो तो आपको 300 का एडिशनल ऑफ मिलेगा, वो ज्वाइन कर सकते हो। अदरवाइज आपको कभी भी इन फ्यूचर ज्वाइन करने का मन हो, व्हाट्सअप लिंक, व्हाट्सअप नंबर है नीचे, वहाँ पे आप क्वेश्चंस करके मुझसे पूछ सकते हो। Okay, thank you so much, मिलता हूँ अगली क्लास में, तब तक के लिए पढ़ाई करते रहो।